हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे हिस्ट्री का जो आपका एक लेक्चर छूट रहा था 14, ठीक है, जिसमें हम लॉर्ड डलहौजी के बारे में पढ़ने वाले थे। तो आज की वीडियो में हम लॉर्ड डलहौजी के बारे में पढ़ेंगे और इनके क्या कार्य थे, क्या नीतियाँ इनकी रहीं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके साथ जो आपका हिस्ट्री का एक टॉपिक रह रहा था वो भी कंप्लीट हो जाएगा और हिस्ट्री हमारी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो देख लेते हैं लॉर्ड डलहौजी के बारे में। लॉर्ड हार्डिंग के बाद 1848 ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल बने, ठीक है। तो जो लॉर्ड हार्डिंग थे, जब ये रिटायर हुए, जब यहाँ से गए ये, तो उसके बाद 1848 ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का जितना अधिक विस्तार डलहौजी के शासनकाल में हुआ, उसका आधा भी किसी अन्य गवर्नर जनरल के शासनकाल में नहीं हुआ था, ठीक है। अगर हम विस्तार की बात करें कि सबसे ज़्यादा अंग्रेजी साम्राज्य को भारत में किसने फैलाया था, तो उसमें लॉर्ड डलहौजी का नाम सबसे ऊपर आता है। क्यों आता है तो वो भी हम आगे देखेंगे कि उनकी हड़प नीति थी, जिसकी वजह से उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा जो भारतीय शासकों के जो राज थे वो भी हड़प लिए उन्होंने। तो सबसे ज़्यादा विस्तार इन्होंने किया था अंग्रेजी साम्राज्य का। इसके प्रशासन चलाने का जो तरीका था वो साम्राज्यवाद से प्रेरित था, ठीक है। तो इसका जो शासन चलाने का तरीका था, और जो आते थे वो विकास के बारे में भी सोचते थे, ठीक है, भारतीयों के बारे में भी सोचते थे। लेकिन इसका क्या था कि इसे बस क्या करना, शासन करना, ज़्यादा से ज़्यादा जितना लंबा तुम फैला पाओ अंग्रेजी शासन को उतना लंबा फैलाओ, ठीक है। तो ये साम्राज्यवाद से प्रेरित था। अब डलहौजी के कार्य और नीतियाँ क्या हैं, तो प्रशासनिक सुधार में डलहौजी ने क्या किया। डलहौजी ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के आंतरिक प्रशासन में भी अनेक और विविध प्रकार के सुधार किए। उसने अठारह सौ तिरपन में बंगाल के शासन के लिए उप गवर्नर नियुक्त किया, जिससे उसके चारों ओर सुधार करने का समय मिल सके, ठीक है। तो उसने क्या किया कि एक उप गवर्नर नियुक्त कर दिया, ताकि क्या कि आधे काम जो होगा वो उप गवर्नर देख लेगा, तो इससे क्या है कि पूरा टाइम मिल जाएगा इधर उधर सारी चीज़ों पर निगरानी निगरानी रखने का, ठीक है। तो इसने प्रशासनिक सुधार में क्या किया कि जो आंतरिक प्रशासन था उसमें अनेक सुधार किया। उसका अठारह सौ तिरपन में बंगाल के शासन के लिए इसने उप गवर्नर नियुक्त कर दिया, ताकि इसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मिल सके। फिर सेकंड है कि नव प्राप्त प्रदेशों को नॉन रेगुलेशन प्रांतों से संगठित करके ऐसे कमिश्नरों की नियुक्ति की जो स्वयं उसके लिए उत्तरदायी थे, ठीक है। तो नए जो प्रदेश वगैरह बनाए गए थे और जो नॉन रेगुलेशन प्रांत थे उनको संगठित किया, जोड़ा। उसके बाद वहाँ पर ऐसे कमिश्नरों की नियुक्ति की जो उसके लिए जिम्मेदार थे, ठीक है, जो वहाँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे और वहाँ पर कुछ ठीक चल रहा है कि नहीं चल रहा है, सारी जिम जो जानकारी होगा वो किसे देगा, तो लॉर्ड डलहौजी को दी जाएगी। सैन्य सुधार की अगर हम बात करें तो बंगाल के तोपखाने का मुख्यालय को कलकत्ता से मेरठ ले गया, ठीक है। पहले कलकत्ता में था तोपखाने का मुख्यालय, बाद में से कहाँ ले गया, तो मेरठ ले गया। धीरे धीरे सेना के स्थायी मुख्यालय को शिमला में स्थानांतरित कर दिया। डलहौजी ने सेना में भारतीयों की संख्या कम करने का प्रस्ताव दिया। तो पहले क्या था कि भारतीय ज़्यादा हुआ करते थे, अंग्रेजी शासक कम हुआ करते थे, लेकिन लॉर्ड डलहौजी ने सुधार किया। उसने क्या किया कि भारतीयों की संख्या कम कर दी सेना में और जो अंग्रेजी जो सैनिक थे उनकी संख्या बढ़ा दी। अब शैक्षिक सुधार की बात करें शिक्षा के क्षेत्र में दूरगामी परिणामों वाले अनेक सुधार किए। प्रसिद्ध वुड्स डिस्पैच, यानी कि जो चार्ल्स वुड के समय में हमने सुना था शिक्षा का जैसे मैग्ना कार्टा कहा जाता था, इन्हीं के समय में आया था। ठीक है, तो शिक्षा के क्षेत्र में दूरगामी परिणामों वाले अनेक सुधार किए। जो प्रसिद्ध वुड डिस्पैच था अठारह सौ चौवन में जो आया था चार्ल्स वुड में, तो चार्ल्स वुड जो नियंत्रण बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे, इन्हीं के समय में आए थे। तीनों प्रेसिडेंसी नगरों यानी कि कलकत्ता, बम्बई और मद्रास में लंदन विश्वविद्यालय के नमूने पर विश्वविद्यालय स्थापित करने की सिफारिश की गई। ठीक है, जो तीनों प्रेसिडेंसी नगर थे, कलकत्ता है, बम्बई है, मद्रास है, तो यहाँ पर जैसे लंदन विश्वविद्यालय था तो उसी के नमूने पर विश्वविद्यालय स्थापित करने की सिफारिश की गई। ठीक है, तो ये शैक्षिक सुधार में आ गया। और क्या कार्य किए, तो रेलवे तथा तार व्यवस्था का विस्तार। ठीक है, तो रेलवे जो है सर्वप्रथम किनके समय में आई थी, तो लॉर्ड डलहौजी के समय में ही आई थी। ठीक है, अठारह सौ तिरपन में आपको पता कि पहली ट्रेन चलाई गई थी बम्बई से थाने के लिए। ठीक है, पहली रेलवे लाइन बिछाई गई थी, तो वो इन्हीं के समय में आई थी। ठीक है, उस समय यही गवर्नर जनरल थे भारत के। फिर डाक व्यवस्था की हम बात करें तो अठारह सौ चौवन में पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित किया गया, वो भी इन्हीं के समय में किया गया था। और जो टिकट थे इनके मूल्य निर्धारित किए गए थे इनके समय में। फिर सिक्स पॉइंट है कि सार्वजनिक निर्माण विभाग का गठन किया गया। ये जो सार्वजनिक चीज़ें होती हैं, ठीक है, उनका निर्माण कैसे किया जाएगा, उनकी देखरेख कैसे की जाएगी, तो इसके लिए उन्होंने एक विभाग की स्थापना की थी। और सेवेंथ है कि आर्थिक सुधार में कराची, बम्बई, कलकत्ता के बंदरगाह विकसित किए। ठीक है, तो इन्हीं के समय में क्या किया, आर्थिक सुधारों के अंतर्गत कराची है, बम्बई और जो कलकत्ता है, यहाँ पर जो बंदरगाह थे उन्हें अच्छे से विकसित किया गया, उनका और डेवलप किया गया। ठीक है, तो ये आर्थिक सुधार में आ जाएगा। तो ये सारे कार्य थे जो लॉर्ड डलहौजी ने किए थे। अब हम पढ़ेंगे लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति, जिसकी वजह से लॉर्ड डलहौजी जो थे बहुत फेमस थे। ठीक है, तो उनकी हड़प नीति क्या थी वो देख लेते हैं। लॉर्ड डलहौजी ब्रिटिश साम्राज्य का अधिक से अधिक विस्तार करना चाहता था। कंपनी के राज्य का विस्तार करने के लिए उसने एक नवीन कूटनीतिक सिद्धांत का निर्माण किया, जो गोद निषेध नीति, यानी कि इंग्लिश में से कहते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के नाम से जाना जाता है। भारत में प्राचीन काल से ही गोद लेने की प्रथा चली आ रही थी। जब किसी राजा का पुत्र नहीं होता था तो हिंदू परंपरा के अनुसार किसी बालक को अपने उत्तराधिकारी के रूप में वह गोद ले लेता था। ठीक है, अगर मान लिया राजा का पुत्र नहीं है तो वो क्या करेगा, किसी न किसी को गोद ले लेगा बच्चे को, और उसे बाद में राजा घोषित कर दिया जाता था। तो जब किसी राजा के पुत्र नहीं होता था तो वह हिंदू परंपरा के अनुसार किसी बालक को अपने उत्तराधिकारी के रूप में गोद ले लेता था। इस सिद्धांत के अनुसार कोई भी देसी राजा ब्रिटिश सरकार की अनुमति के बिना किसी को गोद नहीं ले सकता था। मतलब ब्रिटिश सरकार ने ऐसा रूल ला दिया डलहौजी ने कि अब कोई भी देसी राजा, जो भी भारत का राजा है, कोई भी किसी भी बच्चे को गोद नहीं ले सकता, ठीक है, बिना गवर्नमेंट की अनुमति के। और ना ही गोद लिया हुआ पुत्र उसके राज का उत्तराधिकारी बन सकता है। और ऐसा भी नहीं होगा कि आप उसे गोद ले लें उसके बाद उसे अपना उत्तराधिकारी बना दें, तो ऐसा नहीं हो सकता है। डलहौजी ने इस नीति का कठोरता के साथ पालन किया और सतारा, जैतपुर, संबलपुर, नागपुर तथा झांसी का अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर दिया। तो यह नीति थी हड़प नीति, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी की। इसी के आधार पर इन्होंने कई सारे राज्यों को अंग्रेजी जो साम्राज्य था उसमें मिला लिया, ठीक है। इसमें सबसे पहले सतारा था, जैतपुर था, संबलपुर था, नागपुर था, झांसी था, इन सभी को अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, जो अंग्रेजी साम्राज्य था इसका विस्तार होता चला गया। तो ये थी लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति, इसे आप लिख सकते हैं अपने वर्ड्स में, ठीक है, अपने शब्दों में आप इसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही था लॉर्ड डलहौजी के बारे में।
तो इसी के साथ आपकी जो हिस्ट्री थी वो कंप्लीट हो जाती है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.